बिल्कुल ये व्यूअर्स समझ लें, चूंकि मैंने लंबे समय कोर्ट कवर किया है, यदि पुलिस करे भी और सरकारी वकील यदि पुलिस की उस उस सरकारी वकील यदि नहीं तो सरकार यदि नहीं चाहे तो नहीं हो सकता।
वो नहीं हो सकता, बिल्कुल।
लेकिन एक और चीज़ सर ये बताइए कि आप लोग में से कोई भी आदमी कि जब इतना बड़ा स्टेट है और इतनी तुष्टीकरण है, हिंदू बहुल स्टेट है, फिर भी कैसे आ पाते हैं ये, फिर किस आधार पे इन्हें इन्हें क्या डर नहीं लगता कि हिंदुओं के ऊपर अत्याचार करने से सरकार इनकी नहीं आएगी?
बेसिकली आज के टाइम में जो congress है वो रंगा सियार की तरह है।
हम्म।
उन्होंने है, कभी किसान के नाम पे आवरण ओढ़ लेते हैं, कभी खिलाड़ी के नाम पे आवरण ओढ़ लेते हैं, जबकि न तो किसान के हितैषी है न किसी खिलाड़ी के हितैषी है। सोशल इंजीनियरिंग के नाम पे कभी कुछ करके ये टोटल के टोटल आज के टाइम में हंड्रेड परसेंट ये नक्सली कम्युनिस्ट हो गए हैं।
हम्म हम्म
आज के टाइम की congress नक्सली और कम्युनिस्ट विचारधारा से प्रभावित है।
हम्म
इनको आ, इनको इनको आ, हर तरीके से क्राइम करने में भी कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म जी जी। बोलूँगे नहीं नहीं।
ये जो अभी एग्जाम्पल है यहाँ के दंगे, अब लॉ एंड ऑर्डर एक राज व्यवस्था है, लॉ एंड ऑर्डर जो राजा है उसकी जिम्मेवारी है, सब सब उसके लिए प्रजा समान है, पर फिर भी एक वो पर्टिकुलर कम्युनिटी को प्रोटेक्ट करेंगे क्योंकि अल्टीमेटली उनका टेररिज्म जो बहुसंख्यक है उनके अंदर बैठे।
हम्म हम्म हम्म।
आज कन्हैयालाल की घटना है, कन्हैयालाल की घटना रोकी जा सकती थी, कन्हैयालाल की घटना इंटेलिजेंस थ्रेट भी था, परंतु ये मैसेज एक कम्युनिटी विशेष का बहुसंख्यकों में जाए, इसके द्वारा स्टेट के द्वारा एक स्पॉन्सर्ड क्राइम होते हैं।
अच्छा अच्छा।
आज आज अगर देखा आप यहाँ किसी भी लॉ एंड ऑर्डर की समस्या में आप चाहे रेप देखें, चाहे अदर कोई दूसरी घटनाएं देखें, उसके साथ में ये दंगे हैं, हर जगह हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म।
आप जोधपुर नहीं, आप करौली भी देखेंगे दंगे हुए हैं, उदयपुर भी देखेंगे दंगे हुए हैं, आप जगह जगह पे ये congress government आने के बाद में ही क्यों होते हैं?
हम्म हम्म
क्योंकि कहीं ना कहीं सरकार के द्वारा इनको समर्थन है, सरकार के द्वारा इनके प्रति थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर है।
मनीष जी एक बात और बोलना चाहूँगा।
जी जी जी।
आपने एंटनी कमेटी की बात की तो congress उसका अनुसरण कर रही है।
हम्म हम्म हम्म
भैया जी ऊपर जनेऊ पहन लेते हैं और बहना जी ऊपर एक भगवा शॉल ओढ़ लेती हैं, तो ये दिखावे के रूप में तो अनुसरण कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
जोधपुर की घटना बताता हूँ, तुष्टिकरण का सबसे बड़ा उदाहरण, सोडा जो कम्युनिटी है जो पाकिस्तान से यहाँ विस्थापित होके आए थे, हाँ, वहाँ पे उनके जहाँ रह रहे थे वहाँ पे इनके 200 मकान बुलडोजर से तोड़े गए।
हम्म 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 हम्म
जोधपुर की घटना है ये। तो अब लोगों को सोचना होगा कि इन्होंने जो सियार, रंगे सियार वाला जो आवरण ओढ़ रखा है, और आप सबने जितनी बात की तुष्टिकरण की, तो ये तुष्टिकरण के गहरे समुद्र में ये इन्होंने डुबकी ऐसी लगा रखी है कि इनको बाहर निकालने के लिए सिर्फ भाजपा ही विकल्प है और कोई विकल्प नहीं है।
हम्म। जी, आप कुछ कहना है?
narendra modi जी ने देश की दिशा और दशा दोनों को बदल दिया है। उसके पीछे एक बात उन्होंने बहुत स्पष्ट, जिस जो सनातन परंपरा है भारत की, उस परंपरा को लेते हुए देश के को आगे बढ़ाने की जो विचारधारा है उसको अब जन जन तक पहुंचाया है।
हम्म हम्म
और उसी का परिणाम ये है कि अब देश में एक सनातन और हिंदू संस्कृति के प्रति लोगों के भाव भी आए और जो तुष्टिकरण की जो नीति हमेशा congress आज दिन तक देश आज़ादी से लेके अब तक करती आई है, उसका ही परिणाम है 2014 का इलेक्शन और उसके बाद 2019। तो उसका निश्चित ही परिणाम अब इसी विधानसभा में आपको देखने को मिलेगा।
तो राजस्थान को लग रहा है कि 24 का मैसेज भी दे देगा राजस्थान।
हाँ बिल्कुल, राजस्थान चॉइस का मैसेज देगा, बहुत बढ़िया तरीके से देगा, मजबूती से देगा।
हम्म। बात वकील साहब एक और रह गई, जैसे कि जो मेंटेनिंग कमेटी का लेकर के आए, तो सरकार, हर सरकार सत्ता चाहती है सरकार। अब यदि इतना विरोध हिंदुओं का है तो लगातार उसको उपेक्षा की दृष्टि से क्यों देख रही है? और एक बात जो आप लोगों में से कोई यदि जवाब दे पाए, कई लोग मुझसे कह रहे थे कि ashokgehlot इतने बुरे भी नहीं थे जो पिछले 10 साल 15 साल, मतलब जब सब सोनिया रिजीम को लीक, ऐसा भी कुछ आप लोगों को लगता है क्या?
मुझे मोदी जी का एक भाषण अभी एक मेरे मित्र ने भी बताया, और मोदी जी का एक भाषण और उस भाषण की दो पंक्तियाँ बड़ी प्रभावी लगती है।
जी जी। हम्म हम्म
उन्होंने कहा कि कांग्रेसी भी ये सोचते हैं कि अब हमारी congress वो congress नहीं है, अब हमारी congress नक्सली congress हो गई है और पूरे देश में चल रहा है और जनता समझ भी रही है।
हम्म जी जी, अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म
और कहीं कहीं पर अगर वो कहीं एक आधी जगह जीतती भी है तो उसका कारण उनकी उपलब्धि नहीं है, उनकी सोशल इंजीनियरिंग है।
हम्म जैसे?
सोशल इंजीनियरिंग में जैसे रीजनल इफेक्ट होता है, जैसे भाषाई इफेक्ट होता है और जातिगत इफेक्ट होता है
हम्म
समाज को बांट के।
और समाज को बांट करके।
हम्म हम्म
तो देखा कि इस एरिया के अंदर इस जाति का व्यक्ति है, ये इनके साथ में लगेंगे ही, इस व्यक्ति को खड़ा कर दो। तो congress कहीं ऐसा नहीं है कि अपनी विचारधारा के दम पे जीत रही है, ऐसा कोई स्थान नहीं है।
हम्म
मुझे लगता है राजस्थान में तो ऐसा कोई एक भी विधानसभा क्षेत्र ऐसा होगा जो अपने दम पे congress कहे कि हम अपनी विचारधारा के दम पे जीत करके आए हैं। आप सोशल इंजीनियरिंग के दम पे दो, चार, पंद्रह, बीस सीटें ले सकते हैं, लेकिन आप अपनी योग्यता के दम पे सीटें ले रहे हो ऐसा नहीं है।
अच्छा, राजस्थान में मतलब देखा जाए तो गरीबी है ही राजस्थान में, जहाँ कहीं भी जिस स्टेट में इस तरह की चीज़ें, और एक एक फीलिंग कहीं ना कहीं, चूँकि रजवाड़ों का स्टेट है, तो ये एक फीलिंग मैंने देखा है कि हाँ राजस्थान में घूमने से कि पब्लिक में है कि कांग्रेस ने आज़ादी दिलाई, अभी भी एक वर्ग में है, तो अरे इस कांग्रेस के खिलाफ हम वोटिंग कैसे करेंगे?
कौन सी कांग्रेस आज़ादी दिलाई? कौन सी? कौन सी कांग्रेस की बात करो साहब? कांग्रेस कांग्रेस ने आज़ादी नहीं दिलाई। आज़ादी दिलाने एक था, एक माध्यम के कांग्रेस एक ग्रुप था, लेकिन महात्मा गांधी ने आज़ादी के बाद ही उस कांग्रेस को समाप्त कर दिया था।
जी जी।
वो कांग्रेस के अंदर सभी लोग शामिल थे। कौन सी कांग्रेस आज़ादी दी? कोई आज़ादी वाजादी नहीं दिलाई है।
ये जो कांग्रेस ने जो आज़ादी दिलाई ना, ये भी आ, एक विषय नैरेटिव।
इन्हीं का गड़ा हुआ है, साइड किया हुआ है,
वही
आज
इनका
नैरेटिव, वही नैरेटिव का
आज
नैरेटिव साइड किया हुआ है,
खेल।
आज आज अगर कांग्रेस तो बनी थी अठारह सौ तिरानवे में, जबकि आज़ादी का आंदोलन तो तात्या टोपे, मंगल पांडे, ये तो
हाँ, हाँ।
सबने किया है, सबने किया है, ढेर सारे लोगों ने किया है।
मेरिट की वहाँ से लगे हुए हैं। ठीक है, आज
स्थापना किसने की है? कांग्रेस की स्थापना की है ए ओ ह्यूम, जो अंग्रेजों का एक एजेंट था, और उसी ने आज़ादी।
हम्म। और कांग्रेस भी के बारे में ना उनकी जयंती
बोलती नहीं है।
नहीं नहीं, वो, वो, वो उनके बारे में थोड़ी बनाएगी, उन्होंने अपना सरनेम गांधी लगा दिया, वो तो कैश करना चाहती है उस नाम को,
मनाती है ना कुछ। हम्म। हाँ।
इवन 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 कांग्रेस का 1930 का जो लाहौर का अधिवेशन था,
उसकी तो बदमाशी है।
हाँ।
उससे पहले कभी भी इनको पूर्ण स्वराज चाहिए ही नहीं था। डॉक्टर हेडगेवार ने पूर्ण स्वराज की मांग की थी। इन्होंने तो सिर्फ ये चाहिए था कि भाई जो इंस्टीट्यूशन है उनमें हमें किसी को प्रिंसिपल बना दो और किसी में कोई कलेक्टर बना दो और किसी में कुछ जो बड़े पद थे वो हमें मिल जाए। स्वतंत्रता के बारे में 1930 तक तो कांग्रेस का विषय भी नहीं था।
नहीं तो ये परसेप्शन पचहत्तर साल भी बाद भी क्यों है पब्लिक में कि कांग्रेस ने आज़ादी दिलाई, हम इसके खिलाफ वोटिंग नहीं करेंगे?
रीजन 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 ये है कि सत्ता में ये रहते हैं।
वो नैरेटिव आया ना,
आज चाचा नेहरू है, अब चाचा नेहरू नैरेटिव ही है, चाचा किसके चाचा?
हम्म, हम्म, हम्म,
इसी प्रकार से और भी लो पुरुष इंदिरा गांधी।
हम्म,
अब इंदिरा गांधी के बेटे 1971 में जब बांग्लादेश वार हुई थी, वो लो पुरुष के बेटे तो भाग गए थे।
हम्म, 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 हम्म,
राजीव गांधी पब्लिक में है, ये चीज़ें सब सबको पता है कि 71 में, और उसी को लो पुरुष बना दिया।
हम्म,
अब 71 का जो वार थी उसके पीछे रीजन कुछ और थे। उस टाइम जो भी इकोनॉमिक क्राइसिस थे और जो दूसरे मोर्चों पे जो लड़ रहे थे उसके कारण से दूसरा बांग्लादेश मूवमेंट था, उसके कारण से था, पर इन्होंने उसको लो पुरुष बना दिया। आज अर्थशास्त्री अर्थशास्त्री मनमोहन सिंह, ये नैरेटिव किसने बनाया?
आयरन लेडी।
अर्थशास्त्री जो सबसे डूबी हुई अर्थव्यवस्था का अर्थशास्त्री प्रधानमंत्री हमारा। आज narendra modi, उनके आने में आज अभी कल परसों पता लगा फोर ट्रिलियन इकोनॉमी हो गई इंडिया की,
ये
हम्म, हम्म,
four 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 trillion four trillion economy हो गई है,
कल आपने ही बताया था, मनीष जी ने बताया था फोर ट्रिलियन।
हम्म, हम्म,
ठीक है। और जब हमारे अर्थशास्त्री प्रधानमंत्री थे उस टाइम तक तो उस टाइम तक तो हम लोगों से उधार लेते थे।
सो कॉल्ड।
हमारे ऑयल बॉन्ड जो 2026 में मैच्योर होंगे, एक लाख पचास हज़ार के करीब ऑयल बॉन्ड, मतलब पैसा हमने किसी government तेल लेने के लिए दिया ही नहीं। अरब से हमने तेल आयात किया, बिना पैसे किया, उधार में किया और उनको ऑयल बॉन्ड डाल दिए।
हम्म,
उनके जो बिल है ईयरली जो उनके चार्जेज है वो मोदी government पे कर रही है, ब्याज उनका मोदी government पे कर रही है, और 2026 में पूरा पैसा पे करना पड़ेगा। कौन पे करेगा? जो ऑयल मनमोहन सिंह government लिया था उस ऑयल के पैसे मोदी government चुराएगी, चुकाएगी। ये अर्थव्यवस्था उनकी थी और ये अर्थव्यवस्था चलाई और लोगों के अंदर मैसेज दिया और एक नैरेटिव फिट करने के लिए मास्टर होते हैं।